हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका hacked week के थर्टीन एपिसोड में। सो अगर सबसे पहले न्यूज़ की बात करें तो इंडियन कंग्लोमरेट इंडिया बुल्स पे एक clop ransomware अटैक हुआ है, जिसके कारण उसका 4.75 जीबी डेटा लीक हो गया है। सो अगर अगली न्यूज़ की बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट ने अपने ऑफिस 365 के लिए सेफ डॉक्यूमेंट्स नाम की एक नई फीचर लॉन्च की है। तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि जब कभी भी आप कोई word file, WhatsApp, Google mail कहीं और इंटरनेट से डाउनलोड करें और उसे वर्ड और उसे खोलें तो वो हमेशा प्रोटेक्टेड मोड में ओपन होती है। तो अब इसके लिए माइक्रोसॉफ्ट ने सेफ डॉक्यूमेंट नाम की नई फीचर लॉन्च की है, जिसके कारण अगर उसमें कोई मालवेयर होगा तो वो उसको डिटेक्ट करके पहले ही आपको बता देगा। और जो फाइल वो प्रोटेक्टेड मोड में ओपन होती है वो इसलिए होती है ताकि आपके कंप्यूटर में कोई मालवेयर वगैरह इंस्टॉल ना हो सके। सो अगर अगली न्यूज़ की बात करें तो महाराष्ट्र Cybersecurity सेल ने कहा है कि चाइना ने लगभग चालीस हज़ार से भी ज़्यादा hacking अटैम्प्ट किए हैं इंडियन यूज़र्स पे लास्ट पाँच दिनों में। सो अगर अगली न्यूज़ की बात करें तो यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट ने विकीलीक के फाउंडर जूलियन असेंज पर आरोप लगाया है कि वो अनोनिमस और लल्ज़सेक Hacker ग्रुप के साथ मिलकर कुछ सीक्रेट प्लान्स बना रहे हैं। सो अगर अगली न्यूज़ की बात करें तो maze ransomware ने LG इलेक्ट्रॉनिक्स पर अटैक किया है, जिसके कारण LG इलेक्ट्रॉनिक्स का क्रिटिकल डाटा लीक हो गया है। maze ransomware के ऑपरेटर्स का कहना है कि उन्होंने LG इलेक्ट्रॉनिक्स का डेटा को इनक्रिप्ट किया है और उस डेटा को उन्होंने एक्सेस कर लिया है। या इसके प्रूफ के लिए उन्होंने तीन स्क्रीनशॉट भी शेयर किए हैं। सो अगर अगली न्यूज़ की बात करें तो Facebook यूज़र्स पर एक नया फिशिंग स्कैम चलाया जा रहा है, जिसमें कि उन्हें मैसेंजर ऐप पे एक वीडियो का लिंक आ रहा है और उसमें लिखा हुआ आ रहा है कि मुझे लगता है कि आप इस वीडियो में हो, और एक्चुअल में वो एक मालवेयर है। सो गूगल का कहना है कि वो नए यूज़र्स की लोकेशन हिस्ट्री को हर 18 महीने बाद ऑटोमेटिकली डिलीट कर देंगे। एक्चुअल में ये फीचर पहले से ही अवेलेबल है, बट आपको जो पुराने यूज़र हैं उनको वो ये फीचर को इनेबल करने के लिए मैनुअली अपने गूगल अकाउंट की सेटिंग में जाना होगा और वहाँ से इस सेटिंग को चेंज करना होगा कि आप कितने टाइम के बाद अपनी लोकेशन हिस्ट्री को गूगल के सर्वर से रिमूव कर देना चाहते हो। सो बाईस साल का Hacker जिसने कि satori iot DDoS botnet बनाया था, उसको यूएस डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने तेरह मंथ की सज़ा सुनाई है। सो यूरोप के मेन स्ट्रीम बैंक पर 809 Mbps million packets per second की स्पीड से आज तक का सबसे बड़ा पीपीएस बेस्ड डीडोस अटैक हुआ है, जिसे कि अकामी ने मिटिगेट किया। सो रिसर्चर्स को हाइब्रिड क्रिप्टो जैकिंग मालवेयर का एक नया वर्जन मिला है, जिसे कि उन्होंने लूसीफर नाम दिया है। और ये lucifer malware डीडोस अटैक कर सकता है वनरेबल विंडो होस्ट पर। So United State Federal District Court ने एक रशियन हैकर को 9 साल की सज़ा सुनाई है, जो कि payment card frauds, computer hacking और अन्य ऐसे क्राइम्स में शामिल था। सोनी ने अपने प्लेस्टेशन के लिए बग बाउंटी प्रोग्राम अनाउंस कर दिया है और जिसका इनाम हंड्रेड डॉलर से लेकर फिफ्टी थाउजेंड डॉलर तक जाता है। So APT campaign, advance persistent threat campaign, जो कि strongpity के पीछे था, वो अब नए तरीकों का यूज़ करके सीरिया और टर्की पर अटैक कर रहे हैं और इसके पीछे उनका मोटिव सर्विलेंस और इंटेलिजेंस एक्सफिल्ट्रेशन है। तो स्कैमर्स ने द नॉर्थ फेस चिले के वेरीफाइड अकाउंट को हैक कर लिया है और फिर उस अकाउंट से Instagram यूजर्स को फेक मेल सेंड कर रहे हैं कि उनके किसी पोस्ट से उनकी कॉपीराइट गाइडलाइंस वायलेट होती हैं, सो आप उसे पोस्ट को रिमूव कर दीजिए, लेकिन एक्चुअल में वो मेल फिशिंग लिंक्स हैं। और अब आप Quite Hacker की hacked week सीरीज़ की पॉडकास्ट भी सुन सकते हैं। और हमारी ये podcast Anchor, Apple podcast, Breaker, Castbox, Google post podcast, Pocket Cast, Radio Public, Spotify, JioSaavn पर अवेलेबल है। सो ऐसी और न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमें Instagram, Twitter, LinkedIn पर फॉलो कर सकते हैं।